हेलो स्टूडेंट, आज के वीडियो में जो हमारे प्रश्न हैं वो कल की ही वीडियो की अगली श्रृंखला है। प्रीवियस वीडियो में हमने शंकर के ब्रह्म विचार को समझा था। इसका फ्रेम 8 और 15 नंबर दोनों में हो सकता है। किस प्रकार लिखा जाए ये मैंने आपको बताया था। आज की वीडियो का जो हमारा मुख्य प्रश्न है वो है शंकर का माया विचार। और सबसे महत्वपूर्ण और जटिल तो नहीं कह सकता, पर दर्शन के दृष्टिकोण से वो है मोक्ष की अवधारणा। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। तो आज की मेरी वीडियो का दो मुख्य बिंदु है। एक है माया की अवधारणा, इसके लिए आप मेरा प्रीवियस वीडियो देखिएगा, वहां पर मैंने शंकर के ब्रह्म विचार को समझाया है। शंकर की पूरे दर्शन का जो केंद्र बिंदु है वो है ब्रह्म। और हमने ये स्पष्ट देखा था कि शंकर के अनुसार एकमात्र जो सत्य है वो जगत ना होकर ब्रह्म है। यानी उन्होंने ब्रह्म को ही सुप्रीम रियलिटी सत्य माना था। और ब्रह्म की तुलना में शंकर ने जगत को मिथ्या, और मिथ्या किस संदर्भ में है, किस एस्पेक्ट में है, ये मैंने बताया था। मिथ्या मतलब ये ब्रह्म का ही विवर्त रूप है। और ये जो विवर्त रूप हमें दिखाई देता है जगत में, इसका जो मूल कारण है, उस मूल कारण को शंकर ने माया के रूप में दर्शाया है। शंकर के अनुसार माया, देखिए अब हमारे प्रश्न का उत्तर बनेगा। अब हम जा रहे हैं तो देखिए जब भी प्रश्न आए कि माया क्या है, माया की प्रमुख विशेषताओं को बताएं, तो आपको ये बताना पड़ेगा कि शंकर के जो दर्शन का जो केंद्र बिंदु है वो है ब्रह्म सिद्धांत। परंतु उन्होंने ब्रह्म को सत्य माना और जगत को मिथ्या माना, तो उन्होंने जगत को इसी ब्रह्म का विवर्त रूप माना है, अपीयरेंस माना है। और ये अपीयरेंस ड्यू टू what, तो ये होता है आपका माया की वजह से। तब यहां से आप माया को, यानी ये आपको इंट्रो देना पड़ेगा। तो ये हो गया आपका इंट्रो। अब आएंगे माया का कार्य क्या है, द फंक्शन ऑफ माया। तो माया के कार्य को हम दो रूपों में देखते हैं, एक पॉजिटिव एस्पेक्ट में और एक निगेटिव एस्पेक्ट में। यानी माया के दो कार्य हैं, सकारात्मक एवं नकारात्मक। सकारात्मक रूप में अगर हम माया के कार्य को देखें तो सकारात्मक रूप में माया का जो कार्य ये है कि वह ब्रह्म की शक्ति है। ब्रह्म इसी के माध्यम से इस जगत को रचता है। तो ये ब्रह्म की शक्ति है, द पावर ऑफ ब्रह्म है, इसलिए सकारात्मक है। अगर ये ना हो तो ब्रह्म का विवर्त रूप ये जगत बनेगा नहीं। जो क्रिएशन है उसका कारण है माया, इसीलिए माया शक्ति है ब्रह्म की, ये उसका सकारात्मक है। नकारात्मक या निगेटिव एस्पेक्ट ये है कि हमें ब्रह्म की जगह पर हमें उसका विवर्त क्या दिखाई देता है? जगत। माया की वजह से ही हम जगत को सत्य मान लेते हैं। हमें वास्तविक रूप में दिखाई देना चाहिए ब्रह्म, किंतु हम देख पाते हैं जगत को, उसके प्रपंच को, और इसका कारण है क्या? माया। और माया को इसी परिप्रेक्ष्य में शंकर ने अविद्या कहा है। तो माया को ही उन्होंने मूल अविद्या माना है। मतलब यह है कि माया की वजह से ही हम इस जगत के प्रपंच में फंसे होते हैं, हम उस सुप्रीम रियलिटी को, उस परम सत्य को देख नहीं पाते, और उसका मुख्य कारण है माया। यहां पर वो एग्जाम्पल देते हैं कि जैसे रस्सी है और रस्सी को हम देख रहे हैं क्या? सर्प। तो रस्सी का सर्प दिखाई देना, इसका कारण है यहां पर अंधेरा, यानी यहां पर प्रकाश नहीं है। आप इस प्रकाश को ले लीजिए अज्ञानता के रूप में कि, कि कमरे में रस्सी रखा हुआ है और लाइट कम है, तो अचानक हम जब देखते हैं हमें ऐसा लगता है कि वहां पर कोई सांप है, और ये इसलिए हो पाया क्योंकि वहां पर लाइट कम है, प्रकाश कम है। इसी प्रकाश को हम अपने जीवन के रूप माने तो ये अज्ञानता है, यानी अज्ञानता की वश ही हम उस सुप्रीम रियलिटी को ना देखते हुए उस जगत को देख रहे हैं और हम उसके पीछे भाग रहे हैं। तो यहां पर माया इसलिए प्रभावित कर पा रही है क्योंकि ये खुद अविद्या है, यानी अज्ञानता के कारण ही हम जगत को सत्य मान लेते हैं। तो ये माया का निगेटिव वर्क हो गया कि उसी की वजह से ही हमें उसका विवर्त यानी हमें जगत दिखाई दे रहा है। तो यहां पर माया के दो कार्य हो गए। अब क्वेश्चन है माया की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। तो अगर आपको ब्रह्म की विशेषता याद है तो कुछ विशेषताएं यहां पर भी होंगी। अब हम देखते हैं माया की प्रमुख विशेषताओं को। माया की प्रमुख विशेषताएं। पहला, सबसे इंपॉर्टेंट, माया अस्थायी है, टेम्परेरी है। टेम्परेरी इन द सेंस कि अगर आपने ज्ञान प्राप्त कर लिया, आपको ज्ञान मिल जाएगा तो फिर आप माया से प्रभावित नहीं होंगे। इसलिए ब्रह्म का शक्ति होने के बावजूद भी माया ब्रह्म की तरह स्थायी नहीं, स्थायी नहीं है। अर्थात माया टेम्परेरी है, अस्थायी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इसका स्थान ब्रह्म है और ये ब्रह्म माया के रूप में ही ईश्वर के रूप में होता है। माया भी अनिर्वचनीय है। यहां पर जो अनिर्वचनीय है वो स्थान को लेकर नहीं है। यहां पर अनिर्वचनीय माया का जो वो है, वो है सत्य असत्य को लेकर। ठीक, तो सत्य है कि असत्य ये बताना कठिन होगा, इसलिए यहां पर उत्तर दिया गया है अनिर्वचनीय। ब्रह्म में ये हमने उनके स्थान को लेकर कहा था कि ब्रह्म कहाँ है, तो हमने कहा था कि ब्रह्म को अनिर्वचनीय माना गया है, यानी हमारे पास ऑप्शन नहीं है। यहां पर जो माया को अनिर्वचनीय कहा जा रहा है वो सत्य और असत्य के सब्जेक्ट में है। इस आधार पर हम ये नहीं कह सकते कि वो सत्य है कि असत्य है, इसलिए वहां पर माया की विशेषताओं में भी हमने लिखा है क्या, अनिर्वचनीय। यह भी निर्गुण होगा, ब्रह्म की शक्ति है, आप लिख सकते हैं इसको, इसका स्थान ब्रह्म है, यही ब्रह्म का, ब्रह्म की शक्ति है। माया अध्यास है, सुपर इंपोजिशन कहते हैं। अध्यास मतलब इसी के कारण ही हमें जगत दिखाई देता है, यानी जो विवर्त रूप है। तो ये चार पांच विशेषताएं हो जाएंगी क्या माया की। तो माया क्या है पूछेगा तो आपको आना पड़ेगा शंकराचार्य के उस कथन पर कि ब्रह्म ही सत्य है, जगत मिथ्या है। जगत मिथ्या किस संदर्भ में आप इसको बताएंगे और वहीं पर फिर आप इंट्रोड्यूस करेंगे माया को, the power of Brahma known as Maya. और इस माया के कारण ही ये जगत रूपी प्रपंच या खेल रचे जाते हैं। हम इसलिए जगत को सत्य मान लेते हैं क्योंकि हम प्रभावित होते हैं किससे, माया से। माया को स्वयं शंकर ने मूल अविद्या कहा है।
अर्थात यदि आप विद्या प्राप्त कर लेते हैं, ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं, तो फिर आप इस माया से प्रभावित नहीं होंगे। फिर आपको सिर्फ और सिर्फ दिखाई देगा वो परम सत्य, जिसे शंकर ने क्या कहा है आपका ब्रह्म। अब प्रश्न ये उठता है कि हम किस प्रकार ज्ञान प्राप्त करें, हम ऐसा क्या करें कि हम इस माया से प्रभावित ना हो। तो इसका उत्तर शंकराचार्य या आदिशंकर ये आपको देंगे अपनी मोक्ष की अवधारणा में। बहुत ही इंटरेस्टिंग इनका ये सिद्धांत है मोक्ष का, देखिएगा। मोक्ष शंकर ने बिल्कुल अलग तरीके से इसे डिफाइन किया है। तो अब तक जो हमने अध्ययन किया, समझा, उससे यह स्पष्ट है कि इस परम सत्य पे जो आवरण है, जिसकी वजह से हम जगत को देख पा रहे हैं और सत्य मान रहे हैं, उसका मूल कारण है माया। माया को खुद शंकर ने अविद्या कहा है। इसका मतलब शंकर के अनुसार मोक्ष प्राप्ति का जो साधन होगा वो होगा ज्ञान। समझिएगा, भारतीय दर्शन में मोक्ष के तीन मूल साधन बताए गए हैं, कर्म, भक्ति और ज्ञान। अब चूंकि शंकर के अनुसार माया खुद अविद्या है, इसका मतलब अगर हम विद्या प्राप्त कर लें, ज्ञान प्राप्त कर लें, इसका मतलब बताएंगे कि शंकर के अनुसार जो मोक्ष का मार्ग होगा वह मोक्ष का मार्ग कर्म एवं भक्ति ना होकर वह मार्ग होगा, वो मार्ग होगा ज्ञान मार्ग होगा। यानी शंकराचार्य ने, शंकर ने अपने दर्शन में मोक्ष के लिए ज्ञान को आवश्यक माना है। ज्ञान मार्ग से ही मोक्ष की प्राप्ति होगी, ये मानना है शंकर का। तो अगर आप लिख रहे हैं शंकर के अनुसार मोक्ष की अवधारणा, तो वहां स्पष्ट लिखें, क्लियर लिखें कि शंकर के अनुसार कर्म एवं भक्ति मार्ग से मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी, मोक्ष की प्राप्ति होगी और वो होगी किससे? ज्ञान से। यह आपको बताना पड़ेगा। हां, पर शंकर ये भी कहते हैं कि कर्म और भक्ति ये दोनों आवश्यक है ज्ञान प्राप्ति के लिए। समझेगा, इससे मोक्ष नहीं मिलेगा, पर दोनों ज्ञान प्राप्ति में सहायक होंगे।
अर्थात आप मान लीजिए कि आप किसी व्यक्ति से शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं तो बहुत आवश्यक होगा कि आप उस पर कर्म करेंगे, है ना। बहुत आवश्यक होगा कि आप उस पर बिलीव करेंगे। तो किसी पर बिलीव करना वो भक्ति हो गई, उसके अनुसार कर्म करना आपका कर्म हो गया। पर भक्ति और कर्म से मिलेगा क्या आपको? ज्ञान। तो आपसे पूछा जाए कि शंकर के अनुसार मोक्ष का कौन सा मार्ग है, तो गौतम बुद्ध की तरह शंकर ने भी वह मार्ग कौन सा बताया है आपका? ज्ञान मार्ग। इस बात को बिल्कुल ध्यान रखना है आपको। अब कैसे ज्ञान मिलेगा इसको शंकर अपने दर्शन में समझाएंगे कि ज्ञान कैसे प्राप्त होगा, और वही उनके मोक्ष की अवधारणा है। ज्ञान क्यों प्राप्त करना आवश्यक है? उसी ज्ञान को प्राप्त करके फिर आप इस माया के से आपका जो प्रभाव है माया का वो समाप्त हो जाएगा, और अगर ये प्रभाव समाप्त हो गया तो फिर आपको जगत नहीं अपितु फिर दिखाई देगा कौन? आपका ब्रह्म। अब देखते हैं किस प्रकार ज्ञान प्राप्त होगा, क्या लिखा जाएगा परीक्षा। तो ज्ञान प्राप्ति के लिए सर्वप्रथम आपको बनना होगा साधक। तो ज्ञान के लिए जो पहला है वो है साधक, और साधक के लिए आपको करने पड़ेंगे कुछ साधन। और शंकर ने उसे कहा है साधन चतुष्टय। अलग से पीएससी ने प्रश्न पूछा है, यानी ज्ञान प्राप्त करने के लिए सबसे पहले आपको एक अच्छा साधक बनना पड़ेगा, और अच्छे साधक बनने के लिए चार साधन हैं जिसे शंकर ने साधन चतुष्टय कहा है। चार साधन हैं, इनमें पहला है नित्यानित्य अर्थात विवेक। इसका मतलब यह है कि एक साधक बनने के लिए आवश्यक है कि आपको यह ज्ञान हो कि कौन सी वस्तु नित्य है और कौन सी क्या है, अनित्य है। तो नित्य एवं अनित्य का भेद पता होना चाहिए। नित्य मतलब होता है परमानेंट, अनित्य मतलब होता है टेम्परेरी। तो नित्य अनित्य का आपको ज्ञान होना चाहिए। दूसरा है ईहाभूतार्थ अर्थात वैराग्य, यानी इहलौकिक एवं परलौकिक जो चीजें हैं, जो सुख है, उनका आपको परित्याग करना है। लौकिक एवं अलौकिक सुखों का। तो इन सुखों का आपको परित्याग करना है।
एक साधक बनने के लिए आवश्यक है। लौकिक मतलब इस संसार के सुख, पर लौकिक मतलब आध्यात्मिक उस संसार यानी स्वर्ग की कामना है इस प्रकार की। फिर तीसरा है समदमादि। यहां पर आपके छह साधन बताए गए हैं जिसका आपको पालन करना है। सम, दम, श्रद्धा, समाधान, ध्यान रखना इन चीजों का। सा सॉरी एवं तितिक्षा, यानी इन छह चीजों का आपको पालन करना है, नियंत्रण करना है। सम का अभिप्राय होता है मन का नियंत्रण, दम का अभिप्राय है इंद्रियों पर नियंत्रण, श्रद्धा मतलब होता है शास्त्रों पर, जो हमारे शास्त्र हैं उन पर विश्वास, समाधान का है चित्त का अपने लक्ष्य में साधना, उपरति मतलब है जो विक्षेपकारी चीजें हैं, डिस्ट्रक्टिव चीजें हैं, इनसे दूर रहना है। और तितिक्षा मतलब होता है अपने शरीर को सर्दी और गर्मी को सहने के लायक बनाना है, यानी एक अच्छे साधक बनने के लिए ये सब है। और चौथा है मुमुक्षुत्व कहते हैं इसको। इसका मतलब है कमिटमेंट, अर्थात लक्ष्य प्राप्ति के लिए दृढ़ संकल्पित।
तो आपको ज्ञान प्राप्त करना है तो ज्ञान प्राप्ति से पूर्व आपको अपने जीवन में इन चार साधनों से होकर गुजरना पड़ेगा, इसका पालन करना पड़ेगा। यदि आप ऐसा करते हैं तब इन चारों के उपरांत आप एक अच्छे क्या बनते हैं, साधक। तो ये साधक बनने की प्रक्रिया है। अब आप साधक बन गए। शंकर कहते हैं कि साधक इन साधन चतुष्टय के बाद अब वह समीप जाएगा गुरु के। अब उसको आवश्यकता है एक गुरु की, एक शिक्षक की। और गुरु के माध्यम से वह जो हमारे वैदिक साहित्य हैं, वेद हैं, उपनिषद हैं, इनका वो अध्ययन करेगा। कैसे करेगा देखिए, अब वह गुरु के समीप जाएगा और फिर गुरु, जो गुरु हैं वो उसको कहेंगे। तो गुरु के कथन पर पहले होगा श्रवण, फिर होगा चिंतन और फिर होगा निधिध्यासन। श्रवण का अभिप्राय है कि गुरु के वचनों को वो सुनेगा, सुनने के उपरांत उसका बौद्धिक रूप से चिंतन करेगा, सोचेगा उसके बारे में। और निधिध्यासन मतलब होता है कि वह अब उसका निरंतर अभ्यास करेगा, स्मरण करेगा, डेली पढ़ेगा। तो सुनना है, उस पर चिंतन करना है और उसे अपना अभ्यास में लाना है, प्रैक्टिस करनी है। और गुरु जो कह रहा है, जो ज्ञान दे रहा है, गुरु के ज्ञान का स्रोत है वैदिक साहित्य, वेद और क्या उपनिषद। जब वो इन तीनों प्रक्रियाओं से गुजरेगा तब साधक गुरु के समीप है और तब गुरु साधक से कहेगा तत्वमसि, अर्थात तुम ही ब्रह्म हो, तुम ब्रह्म से अलग नहीं हो। इसका मतलब यह है कि जब वो गुरु के कथनों पर उसे सुनेगा, चिंतन करेगा, लगातार अभ्यास करेगा, तब गुरु स्वयं कहेंगे तत्वमसि, अर्थात तुम ही ब्रह्म हो। अभिप्राय यह है कि अब उस साधक को ज्ञान प्राप्त हो चुका है। किसका ज्ञान? तो वो है ब्रह्म का ज्ञान, जो उससे अलग नहीं, उसके मन में ही है। तो स्वयं का ज्ञान था वो, तो गुरु कहेंगे तत्वमसि, अर्थात तुम ही ब्रह्म हो। अर्थात अब उस साधक को तत्व ज्ञान मिल चुका है, ब्रह्म ज्ञान मिल चुका है। तो ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होगी और ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति ही शंकर के दर्शन में मोक्ष कहलाता है। मोक्ष मृत्यु के बाद नहीं, शंकर स्पष्ट कहते हैं कि मोक्ष इसी जीवन काल में प्राप्त होगा और वो प्राप्त होगा ज्ञान की प्राप्ति से। किसका ज्ञान? वेद और उपनिषद में ज्ञान। वो ज्ञान गुरु के माध्यम से मिलेगा, पर गुरु के समीप जाने से पहले उसे एक अच्छा क्या बनना होगा? साधक। और साधक बनने के लिए उसे इन चार प्रक्रियाओं से होकर गुजरना पड़ेगा। जब वो साधक बन जाएगा, जब वह गुरु के समीप जाएगा, गुरु की कथनों को सुनेगा, उस पर चिंतन मनन करेगा, उसका लगातार अभ्यास करेगा, तो गुरु स्वयं कहेंगे तत्वमसि, अर्थात तुम ही क्या हो? ब्रह्म हो। यानी उस साधक को ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी और यही ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति ही क्या कहलाएगा? मोक्ष। और अब मोक्ष का मतलब है कि वह व्यक्ति, वह साधक अब माया से प्रभावित नहीं होगा। पर सबसे इंपॉर्टेंट है कि शंकर ने मोक्ष को मृत्यु से नहीं जोड़ा है। दूसरा, मोक्ष की जो अवस्था है, प्रश्न यहां पर यह है कि इसमें क्या होगा, किस प्रकार का परिवर्तन होगा। तो स्पष्ट कर दें कि मोक्ष में कोई भौतिक परिवर्तन नहीं, इसमें जो परिवर्तन होता है वो आध्यात्मिक परिवर्तन होता है, सोच विचार में परिवर्तन होते हैं। तो मोक्ष अवस्था है, एक स्टेज। मुख्यतः दर्शन में मोक्ष को सुख और दुख से शून्य माना गया है। जैसे गौतम बुद्ध पढ़ेंगे तो वो दुख और सुख दोनों शून्य है, परंतु शंकर में मोक्ष की अवस्था आनंद की अवस्था होगी। या बिल्कुल लिखें, ये आनंद की अवस्था है, यानी सुख की अवस्था है। दुख नहीं होगा पर सुख की अनुभूति होगी। सुख अनुभूति क्यों? क्योंकि शंकर ने अपने दर्शन में यह स्पष्ट कहा है कि जो ब्रह्म है वो तीन रूपों में है। ध्यान दीजिएगा, वो सत्य है, वो चित्त है, वो आनंद है। यानी सत्य रूप में है, सत्य मतलब वो हमेशा रहेगा, चित्त आत्म रूप है और सबसे इंपॉर्टेंट ब्रह्म आनंद रूप में है। इसलिए आपने ध्यान दिया होगा कि हम ब्रह्म को सच्चिदानंद कहते हैं।
सत्य धन चित्त धन आनंद। तो एक बात बताइए, यदि हम ब्रह्म को प्राप्त करते हैं, हमें ब्रह्म के दर्शन होते हैं, और जो ब्रह्म स्वयं आनंदमय है, तो स्वाभाविक से उसे प्राप्त करने वाले व्यक्ति के जीवन में भी क्या होगा? आनंद। तो इस प्रकार शंकर का ये संपूर्ण मोक्ष की अवधारणा है। पंद्रह नंबर पे पीएससी पूछेगा तो आपके पास इनफ कंटेंट्स है, आप आराम से इनको इसी फ्रेम में लिख दीजिए, पूरे मार्क्स मिलेंगे। पर ये अवश्य बताइएगा कि मोक्ष की अवस्था में दुख समाप्त हुए हैं, सुख नहीं। आपको प्राप्ति होगी एक आध्यात्मिक सुख की, और वो इसलिए कि जिसे आपने प्राप्त किया है, जिस, जिसका आपको दर्शन हुआ है, जब वो स्वयं सच्चिदानंद स्वरूप में है, आनंद स्वरूप में है, तो उसे प्राप्त करने वाले व्यक्ति भी के जीवन में भी सुख और क्या होगा? आनंद। पर ये सुख और आनंद भौतिक नहीं, ये आध्यात्मिक है। इसलिए शंकर ने मोक्ष को मृत्यु से नहीं जोड़ा है। Thank you.